जर्मनी में हुई पैसों की बारे जिससे लोग होगे माला माल और कौन थी वो लड़की जिसने ददकते हुए जाला मुकी को पार करने का कार नामा करकर दिखाया और क्यों पाइलेट्स प्लेन के कॉपेट में कुलारी को रखते हैं जानेंगे इस वीडियो में आपने बड़े बुजर्गों से कहते हुए सोना हुगा कि पीबल की पेड़ पर राद में भूत और चोड़न लेते हैं क्या ये सच है नहीं दरहसल दूसरे पेड़ों के मुकाबले पीबल का पेड़ दुगनी मातरा में ऑक्सिजन प्रोड्यूस करता है और वहीं राद में साफी ज्यादा मातरा में CO2 प्रोड्यूस करता है अगर कोई राद में पीबल के पेड़ के नीचे सोता है तो उसको सांस लेने में दिक्कत होगी और नतीजा ये रहेगा कि वो ऐसी चीज़ों को देखेगा जो रियल में है ही नहीं और वो इन चीज़ों को बूत इंचर भार की तरफ खिचने लगेगा ऐसे में पाइलेट को प्लेन की हुशाई कम करनी होगी जिससे एयर प्रैसर कम होने लगेगा और पाइलेट को एमर्जेंसी लेंडनिंग करवानी होगी किसी पास की हवाई एड़े पर नमबर तिन ये बात है 2007 की जब जर्मनी में खौलते हुए गरम जॉला मुखी के पास कोई जाना तो दूर कोई सोचेगा भी नहीं ब्राजीलियन एडवेंचरर करीना ओलेवा ने खौलते हुए गरम जॉला मुखी को पार करने का एक वल्ड रिकॉट बनाया और तो और उन्होंने दुनिया के सबसे बड़े के साथ स्विमिंग करने का भी वल्ड रिकॉट बनाया और उन्होंने कई बर मौंट एपरेस्ट को भी फते किया है नमबर फाइफ क्यों हर प्लेन की कॉपेट में कुलाडी रखना जरूर है अगर ऐसी सिच्वेशन क्रेट होती है जहाँ प्लेन में आग लग जाए या प् पेसेंजर्स बहुत आसानी से एमर्जनसी बिंडो से बाहर चले जाएंगे लेकिन किसी तरह से पाइलिट प्लेन से बाहर नहीं निकल पा रहा तो वो प्लेन की फ्रेंट बिंडो को तोड़कर बाहर आसानी से निकल सकता है